जी।
तो मैं जब कॉलेज ज्वाइन करने के लिए गया था तो लोग राइफल, बंदूक और रिवॉल्वर लेके खड़े थे।
जी।
मैंने कहा आप हमसे बात तो करें, मैंने बात नहीं करना है और आप आधे घंटे के अंदर अगर नहीं निकलेंगे तो हम लोग गोली चला देंगे। लॉ और पीजी की परीक्षा कदाचार मुक्त कराना कितना कठिन था, जिसको मैंने बिल्कुल सरल बना दिया।
जी। जी।
ranchi university में जब मैं ज्वाइन किया कुलपति के तौर पे, जिस दिन मैं चार्ज ले रहा था उस दिन वर्षों से कर्मचारी एक घंटा सुबह और एक घंटा शाम नारा लगाते थे।
जी।
प्राचार्य और पिता दोनों रहते हैं तो आपके पास तो कुछ अपनी व्यक्तिगत समस्याएं के लिए छात्र आएंगे। कोई छात्र आया कि सर पैसा नहीं है, कोई लड़की आई कि मेरे पास सर पैसा नहीं है, फादर नहीं दे रहे हैं, चाहे कुछ नहीं, जो भी समस्या उसकी है, तो मैं उसको फॉर्म भरने का पैसा या फीस का पैसा दे देता था। एक नियम था कि अगर कोई असाध्य बीमारी से ग्रसित है तो लोगों का वेतन कटेगा और इसको दिया जाएगा। उस तरह से मैं वो लड़ाई भी कर्मचारी जीत जाते थे। अगर 9 बजे तुम कॉलेज जाते हो या स्कूल जाते हो तो लाइट जलने के पहले शाम में घर आ जाना है।
जी। जी। जी।
वो नियम मेरा उस वक्त भी था और आज मेरे लिए भी है और मेरे बच्चों के लिए भी वो नियम था कि अपनी गलती को जस्टिफाई करने में, सिद्ध करने में कि मैं गलत नहीं था, मुझे 30 साल लगे।
बच्चों के जी।
आज 70-80 साल के आज़ादी के बाद भी हम
जी।
साक्षर हिंदुस्तान की बात करते हैं, जबकि अब शिक्षित हिंदुस्तान की बात होनी चाहिए।
नमस्कार, आज हम आपकी मुलाकात तिहत्तर साल के एक युवा से करवा रहे हैं। जी हाँ, आपने ठीक सुना, तिहत्तर साल के युवा, जिनके पास उम्र की इस दहलीज पर भी 25 से 35 साल के किसी भी युवा से ज्यादा हौसला, ज्यादा ऊर्जा और ज्यादा जिजीविषा है। आप हैं प्रोफेसर Dr. Anand Bhushan. आपको पूरा Jharkhand एक शिक्षाविद और कुशल प्रशासक के रूप में जानता है। रांची कॉलेज और जीएन कॉलेज के प्रिंसिपल के तौर पर, रांची विश्वविद्यालय के कुलपति और प्रतिकुलपति के तौर पर, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के chairman के तौर पर, Jharkhand के पूर्व राज्यपाल माननीय draupadi murmu के शैक्षणिक सलाहकार के तौर पर और भी ऐसी कई भूमिकाओं में आपने हर जगह शानदार ट्रेंड सेट किया। हम आज आपसे आपकी निजी यात्रा, आपके अनुभवों के साथ-साथ राज्य के मौजूदा शैक्षणिक माहौल पर, करियर की राह तलाश रहे युवाओं से जुड़े सवालों पर और बाकी मसलों पर बात करेंगे। सर, आपका IDTV indradhanush में बहुत-बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
एक शख्सियत जिससे पूरा राज्य परिचित है, Jharkhand और बिहार के लोग जानते हैं। इससे इतर सर, आपके जीवन की प्राथमिकताएं क्या रहीं, आपकी प्रतिबद्धताएं क्या रहीं?
हिंदुस्तान की सबसे बड़ी ताकत परिवार में ही है और वहीं से मैंने सीखा कि अनुशासन और प्रतिबद्धता, जिस काम को भी आप करते हैं उसको पूरी ईमानदारी से करें और अनुशासन के साथ करें। तो ये मैंने घर से ही शुरू किया था, उसी तरह से हम लोग को रखा गया। इसलिए जब मैं नौकरी में भी आया तो मैंने वही बात की। और ख़ास करके मैं ऐसे प्रोफेशन में आया शिक्षा जगत में, जहाँ आप शिक्षक के तौर पे या प्राचार्य के तौर पे या उससे और कहीं आप जाते हैं तो आप एक रोल मॉडल के तौर पे लोगों आपको देखते हैं, चाहे छात्र हों या अभिभावक हों या समाज के लोग हों। आप कैसे कपड़ा पहनते हैं, कैसे कलम खोसते हैं, किस तरह से आप बात करते हैं, किस तरह से आप चलते हैं, तो हर जगह आप एक मैग्नीफाइंग ग्लास में रहते हैं। लोग आपको देखते हैं क्योंकि आपसे लोगों को सीखना है।
सर, आप जहां भी रहे आपने एक ट्रेंड सेट किया, जेएन कॉलेज धुरवा के प्राचार्य के तौर पर, रांची कॉलेज के प्रिंसिपल के तौर पर और बाकी जिन भी पदों पर रहे आपने अपनी एक छाप छोड़ी, एक ट्रेंड सेट किया। तो आखिर ये कैसे संभव हुआ?
मैं रांची कॉलेज का छात्र रहा, वहीं से लेक्चरर, रीडर, प्रोफेसर हुआ और 88 में मैं प्राचार्य बन गया। जिसमें मैं प्राचार्य बना उस हमारे उम्र सैंतीस वर्ष थी। रांची कॉलेज चूँकि बहुत ही सीनियर कॉलेज है तो टीचिंग के अलावा कोई एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस मेरे पास था नहीं, लेकिन मैं प्राचार्य बन गया। लेकिन जब मैं छात्र था या शिक्षक था तो दो चीज़ें मैं हमेशा एनालाइज करता था कि वैसी कौन सी चीज़ें छात्रों में हैं जो लोगों को अच्छी लगती हैं और कौन सी छात्रों की ऐसी चीज़ें हैं जो लोगों को चुभती हैं, या फिर शिक्षकों की भी कौन ऐसी बात है जो लोगों को चुभती है और अच्छी लगती है, और प्राचार्य की भी कौन बात ऐसी है जो चुभती और अच्छी लगती है। फिर मैं जब लेक्चरर हुआ तब भी मुझे फिर से इसको एनालाइज करने का मौका मिला कि छात्रों के कौन से ऐसे गुण हैं जो लोगों को पसंद आते हैं और कौन सी उनकी खामियां हैं जो लोगों को नापसंद होती हैं। इस तरह से प्राचार्य के भी कौन से गुण और अवगुण हैं जो लोग पसंद और नापसंद करते हैं। क्योंकि छात्र, शिक्षक, अभिभावक, प्रिंसिपल और टीचर सभी मैग्नीफाइंग ग्लास में रहते हैं। तो यही हमारा गाइडिंग फोर्स रहा कि क्या अच्छा लगता है और क्या ख़राब लगता है। इसलिए जब मैं प्राचार्य बना तो मैंने ये सोचा कि जो चीज़ें मुझे एज ए छात्र शिक्षकों की अच्छी नहीं लगती थी वो नहीं होना चाहिए। जो काम प्राचार्य का मुझे अच्छा नहीं लगता था वो मुझे नहीं करना चाहिए। तो ये तो मेरा एक गाइडिंग फोर्स था और यही मेरा मूल मंत्र भी हो गया।
दूसरी चीज़ कि जब आप किसी कॉलेज में जाते हैं तो छात्र की क्या अपेक्षाएं होती हैं? उनका क्लास ठीक से चले, लैब में अगर वो जाते हैं तो उनको सभी मटेरियल्स मिले, लाइब्रेरी में जाते हैं तो उनको सभी किताबें मिलें और किताबें उनके अनुरूप हों, शिक्षक जो पढ़ाएं वो इंटरेस्टिंग हो और समय में पढ़ाएं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
अगर उन्हें कोई कठिनाई है तो शिक्षक उसे ज़रूर बताएं, क्लास के बाद में भी अगर ज़रूरत हो तो उसे बता दें। ये छात्र की समस्या है। इसके साथ साथ वो चाहते हैं कि खेल कूद हो, हम डिबेट कर सकें और हमें अगर कोई प्रतिभा है तो उसे कॉलेज निखारे।
जी। जी।
अगर ये तमाम चीज़ों को आप पूरा कर देते हैं तो फिर छात्र आपके साथ हो लेते हैं।
बिल्कुल।
शिक्षक और कर्मचारी की दो समस्या होती है।
जी।
एक कि उन्हें काम करने का माहौल मिले,
जी।
समय पे उन्हें वेतन मिले, और इसके अलावा अगर उनकी कोई परेशानी जो विश्वविद्यालय से चाहे कहीं और है तो उसमें अगर आप सहयोग कर सकते हैं तो आप सहयोग करें।
जी। जी। जी।
तो ये तमाम चीज़ों को अगर आप पूरा करते हैं तो आपको शिक्षक, छात्र और कर्मचारियों में कोई समस्या नहीं रह जाती है।
नहीं।
इसके बाद आप कैसे काम करना चाहते हैं, तो काम करने में आपकी निष्ठा और ईमानदारी को लोग देखते हैं।
जी। जी।
तो मैंने पहला काम यही किया था प्राचार्य बनने के बाद कि खरीद फरोख्त अगर आप दूर रखते हैं अपने आप को तो पैसे का कोई आप पे आरोप नहीं लगेगा।
बिल्कुल।
और अगर आप पे पैसे का आरोप नहीं लगता है और आप ईमानदार हैं तो सिर्फ ईमानदार आप रहने से नहीं, दिखना भी चाहिए।
बिल्कुल।
तो आप दिखेंगे कब? जब उसमें आप इन्वॉल्व ही नहीं होंगे।
जी।
तो मैंने पहले सब चीज़ों को डिसेंट्रलाइज कर दिया था प्राचार्य बनने के साथ ही कि प्राचार्य एक रुपये का भी चीज़ नहीं खरीद सकता है।
जी।
और मैं अपने जीवन काल में चाहे प्राचार्य रहा, कुलपति रहा, प्रतिकुलपति रहा, chairman रहा, मैंने एक रुपये का भी सामान अपने से नहीं खरीदा जो लोग खरीदते थे।
जी। अच्छा।
यूजीसी के जो पैसे आते थे इक्विपमेंट के लिए और बुक्स के लिए, वो सभी डिपार्टमेंट को दे दिए जाते थे, वो लोग खरीदते थे।
जी।
किताब खरीदने में छात्रों की भी सहभागिता मैंने सुनिश्चित की थी।
अच्छा, ऐसा अब तक हुआ नहीं था कभी।
नहीं, मेरे ज़माने में आप पता कर लेंगे, रांची कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में भी जो टॉपर्स रहते थे वो बुक कमेटी में रहते थे, ताकि कौन सी किताब चाहिए वो देख सकें।
जी। जी। जी।
रेफरेंस के साथ साथ टेक्स्ट बुक भी चाहिए, और यही हमारी प्राथमिकता थी। तो लड़कों को लगा कि जब हम एडमिनिस्ट्रेशन के भी पार्ट में हैं, खरीद फरोख्त में भी हैं, तो अपनी जवाबदेही समझने लगे। शिक्षक भी अपनी जवाबदेही समझने लगे और उनको अपना इंपॉर्टेंस लगा कि मान सम्मान मुझे पूरा दिया जा रहा है, और मैं अपना पूरा जोर एडमिनिस्ट्रेशन पर रखता था ताकि अनुशासन ठीक रहेगा, सब चीज़ ठीक रहेगा।
जी।
माहौल बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है।
हाँ।
एक ही बीज कहीं पे अच्छा वृक्ष देता है, कहीं अच्छा फल देता है, दूसरी जगह नहीं देता। ये माहौल का असर है।
बिल्कुल। जी।
तो माहौल बनाना सिर्फ मेरा काम था, बाकी इन लोगों पे छोड़ दिया, ये लोग इन चीज़ों को देखते थे।
ये शिक्षक कभी नहीं सुनना पसंद करते हैं कि अगर वेतन जिस दौर में मैं काम कर रहा था तो बहुत ही खराब दौर था बिहार सरकार में।
जी। जी।
वेतन समय पे नहीं आते थे, वेतन प्रतिशत में आते थे, तो पूरे समय शिक्षक उसी के लिए परेशान रहते थे और प्राचार्य कैसे इनको देंगे इसके लिए परेशान रहते थे।
जी। जी।
लड़के लोगों पढ़ते हैं, हर शिक्षक के लड़के कोई इंजीनियरिंग में पढ़ रहे हैं, कोई मेडिकल में पढ़ रहे हैं, कहीं कहीं और जा रहे हैं, उनको पैसा भेजना रहता था। तो फिर ये जवाबदेही प्रिंसिपल की होती है कि एक तारीख को उनको भुगतान कैसे किया जाए।
जी।
तो हम जब किसी चीज को परिवार की तरह चलाते हैं, उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, तब हमारा नजरिया बदल जाता है।
जी। जी। जी।
और ये जब मैं प्राचार्य था तो मुझे ऐसा लगा कि ठीक है, वेतन आने में विलंब हो रहा है, लेकिन हर शिक्षक का पीएफ का पैसा था उनके अकाउंट में।
जी।
तो मैंने एक नियम बनाया था जो कि कहीं नहीं चलता, लेकिन मैंने चलाया था उसको।
अच्छा।
टीपीएफ उसका नाम था, temporary loan from the provident fund.
जी।
एक तारीख को आपके लड़के को सैलरी देना, आप आइए, आपको प्रोविडेंट फंड से वेतन के बराबर पैसा दे दिया जाएगा, फिर वेतन आएगा तो उसमें एडजस्ट हो जाएगा।
जी। जी।
ये बड़ा सरल चीज था, मैंने इसको कर दिया।
जी। जी। जी।
एक तारीख को जब लोगों को पैसा मिलने लगा, लोग अपने बच्चों को पैसा भेजने लगे, तो लोगों के चेहरे पे मुस्कुराहट थी, उनका कोई डिमांड रहा ही नहीं।
जी। जी। जी।
एग्जाम जब आप लेते हैं तो दूसरे जगह के लोग आते हैं।
जी।
आप अपने लड़कों को तो जानते हैं, उनको मैंने कंट्रोल कर लिया। क्लास चल रहा है, लोग लाइन में चल रहे हैं, कोई बदमाशी नहीं कर सकता। ईव टीचिंग कहीं मेरे ज़माने में हुआ ही नहीं।
जी।
40-45 साल मैंने काम की, कभी ईव टीचिंग मेरे ज़माने में कोई सोच भी नहीं सकता था कि कोई करेगा।
जी। जी।
उसके पीछे यही दायित्व था। और जब भी कोई क्लास नहीं होता था किसी का, तो मैं उस क्लास में ज़रूर जाता था। मैं मौका ढूंढते रहता था कि कोई क्लास ड्रॉप हो रहा हो तो मैं उसमें चला जाऊं।
जी।
और लड़कों को मोरालिटी के बारे में, नैतिक शिक्षा, देश के विषय में और जनरल स्टडीज, ये मैं पढ़ाता था।
जी। जी। जी।
तो इससे एक चीज़ क्या हुआ कि देश दुनिया के बारे में वो जानने लगे।
जी।
कभी कभी ऐसा हुआ कि दो क्लास नहीं चल रहे हैं या तीन क्लास नहीं चल रहे हैं। रांची कॉलेज में भी ऐसा होता था।
जी।
एक क्लास में मैंने मैं गया, देखा किसका क्लास है, फिजिक्स का। मैं फिजिक्स तो नहीं जानता हूँ, तो मैंने कहा भाई सीवी रमन पे दस लाइन लिखो।
जी। जी।
दूसरे क्लास में गया, किसका क्लास है, इंग्लिश का, बर्नार्ड शॉ के बारे में टेन लाइन्स लिखो।
जी।
तीसरे क्लास में गया, मालूम हुआ किसका हिंदी का क्लास है, तो सूरदास के बारे में दस लाइन लिखो।
जी।
सभी क्लास इंगेज है, सभी लोग लिख रहे हैं।
जी।
और जब वो लिख के दिए तो शिक्षकों को मैं दे दिया भाई इसको एग्जामिन करें, आप देर से आए थे इसलिए मैंने ये काम कर दिया है आपका।
जब आप जेएन कॉलेज में आए तो उन दिनों जेएन कॉलेज एक बदनाम गढ़ था, कदाचार का बोलबाला था और ये माना जाता था कि जेएन कॉलेज एक लाइलाज मर्ज है जिसका कोई इलाज नहीं हो सकता।
देखिए, पानी जिस धार में बह रही है उधर तो तैरने में सबको मज़ा आता है, लेकिन आप उल्टे तरफ तैरें तो ज़्यादा मज़ा आता है और लोग ज़्यादा ध्यान से आपको देखते हैं।
जी।
जेएन कॉलेज धुरवा में आने के पहले हमारी ट्रेनिंग बिहार शरीफ में किसान कॉलेज में हो गई थी। मैं जब बिहार शरीफ में था तो मैं जब कॉलेज ज्वाइन करने के लिए गया था तो लोग राइफल, बंदूक और रिवॉल्वर लेके खड़े थे।
जी। जी।
लोगों ने कहा कि आपको यहाँ ज्वाइन नहीं करने देंगे। सैंतीस वर्ष का उम्र और पहले दिन आप जा रहे हैं और आपको लोग बोल रहे हैं कि आपको ज्वाइन ही नहीं करने देंगे। मैंने पूछा क्यों? बोले यह अमुक जाति का कॉलेज है और यहाँ अमुक जाति के ही प्राचार्य होंगे।
जी।
सो छप्पन का कॉलेज था, बहुत समृद्ध कॉलेज था, लेकिन एक ही तरह के लोग रहते थे।
जी।
मैंने कहा आप हमसे बात तो करें, मैंने बात नहीं करना है और आप आधे घंटे के अंदर अगर नहीं निकलेंगे तो हम लोग गोली चला देंगे।
जी।
यूनिवर्सिटी के अधिकारी मेरे साथ गए थे, चूंकि मैं बिहार शरीफ देखा ही नहीं था।
जी।
उन्होंने कहा कि सर ये लोग गोली चला दे सकते हैं, तो चलें।
जी।
मैं गया, फिर मैं कुलपति से मिला, उन्होंने कहा मैं आपको दूसरे जगह कर देता हूँ। मैंने कहा कि नहीं, ये स्टिग्मा मैं लाइफ लॉन्ग नहीं कैरी करना चाहता हूँ कि इनको भगा दिया गया।
जी।
खैर कुछ समय के बाद मैं वहीं ज्वाइन किया, वो कॉलेज पीजी कॉलेज बना। 89 में उसको मैंने कंप्यूटराइज्ड कर दिया था। लॉ की पढ़ाई शुरू हुई, पीजी की पढ़ाई शुरू हुई। और जब मैं आ रहा था तो वही जगह के लोग नम आंखों से मुझे विदा किए। जब मैं इंटर यूनिवर्सिटी ट्रांसफर के बाद रांची आ रहा था, सेमिनार हुआ, वहां से किताब निकली क्राइसिस इन हायर एजुकेशन, जिसका फॉरवर्ड उस समय के गवर्नर शफी कुरैशी साहब ने लिखा था।
जी।
तो बहुत खुश थे लोग।
जी।
तो ये चीज़ मेरे साथ थी।
जी।
और जब जेएन कॉलेज की बात आप जो कर रहे हैं, मैं जेएन कॉलेज जब आया
जी।
तो कुछ एक्सपीरियंस मुझे प्रिंसिपल्स का हो चुका था।
जी।
एग्जाम कैसे लिया जाता है वो मैं जान चुका था।
जी।
तो यहाँ जब मैं आया तो यहाँ भी बहुत राउडिज्म था।
जी।
तो अगर समस्या बहुत बड़ी है
जी।
तो आपकी जीत भी ज़्यादा बड़ी होगी।
बिल्कुल।
तो यहाँ एक तो समस्या थी छात्रों की, राउडिज्म बहुत था, और इसी बीच में ज्वाइन करने के एक महीने के बाद लॉ की परीक्षा आ गई।
जी।
मैंने शिक्षकों को संबोधित किया और कहा कि परीक्षा कैसे चलती थी वो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन मेरे यहाँ परीक्षा कदाचार होगी, क्योंकि मैं नालंदा में भी कदाचार मुक्त परीक्षा लेता था।
जी।
ये लोग बोले कि सर यहाँ तो बहुत हंगामा हो जाता है, सभी बेंच टूटे हुए हैं, सभी खिड़कियाँ तोड़ दी गई हैं। मैंने कहा उसको ठीक किया जाएगा आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन हम लोग एग्जाम लेंगे। खैर लॉ की परीक्षा जब शुरू हुई तो मेरे यहाँ पहले दिन शांतिपूर्ण परीक्षा हुई। मारवाड़ी कॉलेज में लॉ का सेंटर था, वहाँ बहुत हंगामा हो गया।
जी।
तो लोगों ने कहा कि जेएन कॉलेज धुरवा में शायद चोरी हो रही होगी इसलिए हंगामा नहीं हुआ, और मारवाड़ी कॉलेज में लोगों ने चोरी रोकने की कोशिश की होगी इसलिए हंगामा हो गया।
जी। जी।
कुलपति ने दोनों प्राचार्य को बुलाया। उन्होंने मुझसे पूछा कि आप, मैं चाहता हूं कि आप ही पूरी परीक्षा लें।
जी।
मैं बोला मैं तैयार हूं, लेकिन दो शर्त है।
जी।
पहली शर्त कि हमारे यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ख़राब है, आप मुझे सफिशिएंट बेंच दे दें।
जी।
रांची विश्वविद्यालय के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ किसी कॉलेज को यूनिवर्सिटी ने पूरा बेंच दिया।
तो कॉलेज मेरा फर्निश्ड हो गया।
जी।
और दूसरा मेरा कंडीशन था कि कम वॉट में पे मैं एग्जाम लूंगा।
जी।
कुलपति तब तक मेरे सेंटर पे नहीं आए जब तक मैं उनसे अनुरोध नहीं करूं।
जी।
क्योंकि मैं जानता था कि अगर मैं कोई कड़ाई करूंगा और फिर हंगामा अगर होगा और कुलपति अगर वहां पे मौजूद हैं तो लोग प्राचार्य से नहीं कुलपति से बात करेंगे।
जी। जी।
तो ये बात पे भी एग्री किए।
जी।
और उस वक्त मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से जाके मिला और उनको मैंने बताया कि जब मैं बिहार शरीफ में भी चोरी रोक रहा था तो मैं डीएम और एसपी को एक ही बात कही थी।
जी। जी।
उन्होंने पूछा भाई इतना चोरी में अपना एनर्जी मैं क्यों वेस्ट करूंगा?
जी।
तो मैंने उनसे कहा था कि अगर आप परीक्षा में चोरी रोक देते हैं तो आप एक मैसेज पूरे डिस्ट्रिक्ट को देते हैं कि जो व्यक्ति परीक्षा की चोरी रोक दिया वो शहर की हर चोरी को रोक देगा।
जी। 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 जी।
ये बात उन लोगों को अपील की थी और उन लोगों ने मुझे पूरा सहयोग दिया था। यही बात मैंने यहाँ भी कही।
जी।
तो मुझे पूरा सफिशिएंट फोर्स मिला विथ ए रिक्वेस्ट कि मैं बाहर के सब चीज़ों को रोक दूंगा लेकिन अंदर आपको रोकना होगा।
जी। जी। जी।
शिक्षक लोग बोले कि हम लोग अगर एक्सपेल्ड करेंगे तो हमारे पर जान पे आ जाएगा, ये आएगा वो आएगा, जैसा लोग बोलते हैं।
जी।
मैंने कहा कि आपको कुछ नहीं करना है, अगर आप किसी को चोरी करते देखें तो आप सिर्फ मुझे बताएंगे, एक्सपेल्सन सब मैं करूंगा। परीक्षा कदाचार हुई, कभी किसी शिक्षक को कोई कठिनाई होती थी मैं उनको घर तक छोड़ने जाता था और लड़कों का उपद्रव बिल्कुल ही खत्म हो गया।
जी।
पहले दिन से जब हम लोगों ने एक्सपल्सन शुरू किया तो कुछ रांची के दबंग लोग भी लॉ का एग्जाम दे रहे थे।
जी।
कुछ शिक्षकों से पूछा कि आज पहले दिन ऐसा होगा कि रोज ये प्राचार्य ऐसा ही करेंगे? लोगों ने कहा ये रोज ऐसा ही करने वाले हैं।
जी।
तो उस तरह के कुछ लोगों ने ड्रॉप कर दिया एग्जाम।
जी।
उसका मैसेज हुआ कि और लोग भी समझ गए कि ऐसा नहीं करना और सही चलेगा।
जी।
बाद में फिर पीजी की परीक्षा भी दी गई। तो ये आप लोग के सभी के अखबार में होगा और उस समय के सभी के लोगों के जेहन में होगा ये बात कि लॉ और पीजी की परीक्षा कदाचार मुक्त कराना कितना कठिन था जिसको मैंने बिल्कुल सरल बना दिया।
जी। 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 बिल्कुल।
और छात्रों ने ये एक्सेप्ट किया।
जी।
और जो कॉन्फिडेंस की बात आपको मैं करती हूँ कि लीडर में लोगों को कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जो बोल रहा है वो करेगा।
जी।
एक दिन फिजिक्स के एग्जाम थे क्वेश्चन बहुत खराब आ गया था।
जी। जी।
छात्र बोले कि हम लोग वॉकआउट करना चाहते हैं, क्वेश्चन बहुत खराब है। पीजी का एग्जाम था, फर्स्ट टाइम एग्जाम हो रहा था।
जी।
तो मैं पूछा कि भाई ऑनर्स का टॉपर कौन है? तो एक लड़की थी खड़ी हुई।
जी।
मैंने पूछा तुम इसमें से कितना सवाल कर सकती हो?
जी।
तो बोला पांच आंसर देना है, मैं चार कर सकती हूँ।
जी।
मैं बोला मुझे दो मिनट का समय दो और जो टाइम मैं ले रहा हूँ उतना एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा।
जी।
मैंने तुरंत कुलपति को फोन लगाया। जिस वक्त मैं बात कर रहा हूँ उस वक्त दो ही जगह पीजी की पढ़ाई होती थी, रांची में और चाईबासा में।
जी। जी।
मैंने कहा आप वहां भी इन्फॉर्म कर दें, वॉकआउट हो जाएगा, लेकिन चार क्वेश्चन लड़के लिख सकते हैं और मैं चाहता हूं कि चार क्वेश्चन में ही इन लोगों को इवेल्युएट किया जाए।
जी
कुलपति एग्री किया, मैं अनाउंस कर दिया कि आप फोर क्वेश्चंस लिखें, आपका इवेल्युएशन फोर क्वेश्चंस में होगा।
जी
एग्जाम हुआ, तब लोगों को ये लगा कि ये जो बोल रहे हैं वो करेंगे।
जी।
तो जो भी प्रिंसिपल होता है या जो भी लीडर होता है, जिस क्षेत्र का लीडर हो, उसमें लोगों का जब कॉन्फिडेंस आ जाता है तब वो जो कहता है लोग करते हैं।
जी। जी।
और फिर वही होने लगा। रांची कॉलेज जब मैं आया तो रांची कॉलेज का बहुत ऋण मेरे ऊपर था। मैं वहीं पढ़ा था और जो भी मेरी ट्रेनिंग थी, शिक्षा दीक्षा थी, वहीं से दी गई थी।
जी।
रांची कॉलेज में जब ज्वाइन किया 99 में, उस वक्त Jharkhand नहीं बना था।
जी।
तो पिलर टू पोस्ट में दौड़ता रहा, चूंकि रांची कॉलेज में कुछ कमरे ऐसे थे जिसमें पानी चूता था, वर्षों से पुचाड़ा नहीं हुआ था।
जी।
तो उसको बनाने के लिए जब मैं सरकार से मिला तो लोगों ने कहा कि कितना पैसा चाहिए। मुझे पैसा हमको नहीं चाहिए, कृपया आप बनवा दें। और वो भी एक इतिहास है कि सरकार ने पूरे कॉलेज का रिपेयर करवाया, उचाड़ा करवाया और कॉलेज एक रंग रूप में आ गया।
जी।
एक तो वो ऋण था जो मुझे चुकाना था, मैंने चुकाई। बाद में आपको मैंने पहले भी कभी बाद में कही होगी कि बिहार में चार पांच कॉलेज का स्पेशल स्टेटस रहा है।
जी।
Patna college, science college, Ranchi college, LS college और टीएनबी का।
जी।
इस रेस में ये भी मेरा एक दायित्व था कि एक से एक बड़े बड़े लोग प्राचार्य हुए हैं, तो मैं भी कुछ ऐसा करूं कि या उनसे थोड़ा कम रहूं या उनकी तरह बनूं।
जी।
और हर आदमी के मन में ये इच्छा होती है।
जी।
तो ऑटोनॉमी का जब जमाना आया तो हर जगह ऑटोनॉमी का विरोध हो रहा था।
जी।
लेकिन मैंने अपने कर्मचारियों को, शिक्षकों को और छात्रों को समझाया और मैं सफल रहा और बगैर किसी हंगामा के रांची कॉलेज को ऑटोनॉमी मिली।
जी।
और जब रांची कॉलेज को ऑटोनॉमी मिली और centre for potential for excellence मिला, तो Ranchi college, Patna college, science college, LS college, TNB college से आगे आ गया।
जी। जी।
और फिर आपको जो मैंने कहा कि ईश्वरीय देन होती है, और आज Ranchi college is upgrade to a university.
जी। जी।
तो सब लोगों ने मिलकर किया और वो टीम काम की। तो जो मेरे जमाने में टीम थी वही टीम लगी रही और यूनिवर्सिटी बना और अभी भी अच्छा से यूनिवर्सिटी चल रहा है।
जी।
सभी सक्षम लोग आए और सभी लोगों ने बहुत अच्छा से काम किया।
जी।
jac में भी वैसे ही हुआ।
जी।
जब मैं jac ज्वाइन किया तो बहुत बड़ा चुनौती था कि मैं जिनके पास ज्वाइन करने जा रहा था वो चीफ सेक्रेटरी थी, लक्ष्मी सिंह जी चीफ सेक्रेटरी थी यहाँ।
जी।
उसके बाद मैं ज्वाइन कर रहा था, तो आपको उनके बगैर में उनके सम्मान का लकीर या उनसे बड़ा लकीर अगर खींचना है तो आपको कितना मेहनत करना होगा आप खुद जानते हैं।
जी। जी।
तो मैंने मेहनत की, और एक चीज़ का मुझे अपनी लाइफ में रिपेंडेंस नहीं है कि कोई काम मैंने शुरू किया उसको अंत तक नहीं पहुंचाया, ऐसा कोई काम नहीं है। जो काम मैंने शुरू किया उसको किया। और मैं इस चीज़ से बहुत सेटिस्फाइड हूँ कि जो चीज़ रहा उसमें किया, कभी कोई आरोप प्रत्यारोप मेरे ऊपर नहीं लगे। छात्रों का, शिक्षकों का, कर्मचारियों का, अभिभावकों का पूरा स्नेह रहा और किसी राजनीतिक ने मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं डाला। और मैं कभी दबाव में काम करने वाला ऐसे व्यक्ति था भी नहीं, लेकिन मुझे कोई दबाव किसी ने मेरे ऊपर डाला भी नहीं। लेकिन जो बोलते हैं पूरी तरह से संतुष्ट, तो पूरी तरह से संतुष्ट इंसान हो ही नहीं सकता है, क्योंकि जिस दिन इंसान पूरी तरह से संतुष्ट हो गया तो प्रगति रुक जाएगी। इसलिए वो संतुष्टि तो मुझे अभी भी नहीं है।
जी।
अभी भी कुछ काम करने की इच्छा होती है कि कुछ काम करें, और जो काम पहले नहीं किया, जो काम किसी कारण से नहीं कर सकते थे, वो मैं करता हूँ। और एक चीज जरूर कहना चाहूंगा कि जब आप पढ़ते हैं तो कंपलसरी रहता है वो पढ़ना, इसलिए उतना इंटरेस्ट नहीं आता है। लेकिन जब लगेगा कि नहीं एंटरटेनमेंट के लिए पढ़ रहे हैं तो आपको वो पढ़ना आएगा। और अभी मैं कुछ किताबें, मैंने गीता फिर से पढ़ा, रामायण पढ़ा, क्योंकि मैं शुरू में तो श्रुति की जो बात आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में बहुत सी चीजें परंपरागत ढंग से लोग आ गई, तो मैं ज्वाइंट फैमिली में रहता था। मेरे पिता हमेशा बोलते थे कि जैसा सोचोगे वैसा ही करोगे, वैसा ही बनोगे। बहुत चीज मैं अपने शिक्षकों से सीखा। मेरी नानी मेरे परनाना को रामायण पढ़ाती, महाभारत पढ़ के सुनाती थी, तो उसी समय में हमारा याद मुझे हो गया। मेरे शिक्षक थे, उनकी पत्नी रामायण पढ़ती थी, तो मैं उसी से रामायण सीख लिया। लेकिन मैं अभी फिर रामायण पढ़ रहा हूँ। लेकिन जब भी इस तरह के आंदोलन वाले चीज होते थे, जैसे परीक्षा या और कोई चीज, मेरे परिवार वाले घबराते थे, लेकिन मेरी पत्नी और मेरे बच्चे मेरे साथ रहते थे मेरा हौसला बढ़ाने के लिए। वो कभी नहीं घबराती थी इन चीजों से।
सर, मैं ranchi university का छात्र रहा और हम लोग अपने वक्त में ये होता था कि परीक्षाएं देकर भूल जाते थे कि रिजल्ट कब आएगा या परीक्षा कब होगी, अगली परीक्षा कब होगी, इसके बारे में भी कोई जानकारी नहीं होती थी। आप ranchi university के प्रोवीसी बने, वीसी बने, और आपको ये श्रेय जाता है कि आपने सेशन नियमित किया। एक पूरी यूनिवर्सिटी को जहाँ का पूरा का पूरा सिस्टम ढीला हो, नट बोल्ट तमाम जो है वो लगता था कि नहीं कोई सुधार की कहीं कोई गुंजाइश नहीं दिखती है। ये कभी आपको ऐसा लगा नहीं कि हाँ एक ऐसी जगह पे जा रहा हूँ जहाँ जिसका कुछ हो नहीं सकता?
नहीं, मैं शुरू से बड़ा ऑप्टिमिस्टिक रहा हूँ, अभी भी हूँ ऑप्टिमिस्टिक। जैसे आपको मैंने पहले बताया कि मेरी वाइफ को भी अगर मेरी तबीयत खराब हो गई, उनको दो बार कैंसर हुआ, तो मैं हमेशा ऑप्टिमिस्टिक था कि ठीक हो जाएगा, एक चांस है, हुआ है, ठीक हो जाएगा, ठीक हो भी गई।
जी। जी।
यूनिवर्सिटी में मेरे मन में ये बात ज़रूर थी कि ऐसा है, इसको ठीक करना है। लेकिन ये एक तरह का बैटल था, आपको जीतना है।
जी।
और डिमोरलाइज सोल्जर्स कभी विक्ट्री नहीं दिला सकती है।
जी।
अगर आप अपने आर्मी को डिमोरलाइज कर दें तो थोड़ी हम लोग पाकिस्तान को हरा सकते थे।
बिल्कुल।
उसी तरह से एक टारगेट था कि सेशन ठीक करना है। ranchi university में जब मैं ज्वाइन किया कुलपति के तौर पे, जिस दिन मैं चार्ज ले रहा था उस दिन वर्षों से कर्मचारी एक घंटा सुबह और एक घंटा शाम नारा लगाते थे।
जी।
आपके पत्रकार बंधु हैं उसमें ये लोग जानते होंगे, जमाने से चला आ रहा था, एक घंटा सुबह में एक घंटा शाम में, और कुलपति के खिलाफ नारा लगाते। उनका कुछ डिमांड था जो बहुत दिनों से पूरा नहीं हुआ था। जब मैं ज्वाइन करने के लिए गया तो साढ़े तीन चार बज रहा था, उस वक्त भी नारा चल रहा था। लोगों ने कहा कि दरवाज़ा बंद कर देते हैं ये लोग, इन्हीं के खिलाफ नारा लगा रहा है। मैंने कहा नहीं नहीं, आवाज़ आनी चाहिए। आवाज़ आती रही। मैं ज्वाइन किया, मैंने कोई बात नहीं की उनसे। और एक महीने के बाद मैंने अपने प्रॉक्टर को बुलाया। वो प्रॉक्टर भी यहाँ हैं, के एन दुबे प्रॉक्टर थे, आप उनसे ये बात तहकीकात भी करें। और मैंने उनको बुला के कहा कि भाई कर्मचारियों को आप बता दें कि एक तारीख से कहाँ पे ये नारा लगाएंगे, ये मैं जगह डिसाइड कर दूंगा।
जी। जी। जी।
नारा लगाना इनका अधिकार है, डेमोक्रेसी है, नारा लगाएं ये, लेकिन जगह मैं डिसाइड करूंगा कि कहाँ पे नारा लगाना है।
जी। जी।
और जितने देर ये नारा लगाना चाहते हैं नारा लगा सकते हैं।
जी।
लेकिन अगर एक दिन में सुबह में एक घंटा नारा लगाते हैं, दूसरे दिन एक घंटा नारा, शाम में एक घंटा नारा लगाते हैं, दो घंटा हुआ।
जी।
एक दिन में इनको आठ घंटा काम करना है, तो दो घंटे का रोज वेतन कटेगा।
जी। जी।
और छह दिन में अगर आठ घंटा हो गया तो एक दिन का वेतन कटेगा, दो दिन जो भी आता है तो वेतन कट जाया करेगा, लेकिन नारा ये लगा सकते हैं। और ये मिरेकुलस इफेक्ट इसका हुआ कि नेक्स्ट डे से जो वर्षों से नारा चल रहा था वो नारा बंद हो गया।
जी।
तो आपको ये विश्वास जगाना होगा कि मैंने अगर कहा तो मैं करता ही।
जी।
और ये विश्वास जो मैंने आपको बोला, आप बच्चे को अगर उछलाते हैं, कोई फादर अगर बच्चे को ऊंचा करता है तो बच्चा हंसता है।
जी। जी। जी।
क्यों?
क्योंकि भरोसा है।
जानता है, उसको भरोसा कि अगर आएंगे तो मेरे फादर हमको कैच कर लेंगे। इसलिए जब भी कहीं कोई बंदी होती थी, जब मैं कुलपति या प्रतिकुलपति रहा, तो आप लड़कियां यहाँ हैं, विमेंस कॉलेज बहुत बार बंद होता था, ये और भी कॉलेज बंद होते थे।
जी।
तो एक दो बार गवर्नर ने भी हमसे रिक्वेस्ट किया कि भाई आप इतने दिन से बंद चल रहा, आप बंद रुकवाएं।
जी।
तो अगर मैं ताला तुड़वाने जाता था या खुलवाने, तो लोगों को ये भरोसा रहता ही था कि आज ताला खुल जाएगा।
जी। जी।
और मैं जाकर मैं ये रिक्वेस्ट करता था कि मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करने आया हूँ कि तीन दिन या चार दिन से ताला बंद है, छात्र परेशान हो रहे हैं, और अगर ताला नहीं खुलेगा तो ताला तो टूट जाएगा अभी, लेकिन अगर अपने खोलेंगे आप तो ताली बजेगी, और जब मैं खुलवाऊंगा तो सिर्फ मेरे लिए ताली बजेगी।
जी। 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 जी।
फिर आप पूछेंगे इतना काम आप कर कैसे पाते थे?
जी।
मैं इसका क्रेडिट कभी अपने आप न लिया हूं न आज भी लूंगा।
जी।
टीम बनाने की कला मुझे मालूम है और ये तमाम चीज़ें टीम के बदौलत ही मैं कर सका।
जी। जी।
हमारी टीम हर जगह अच्छी रही, चाहे जब मैं जैन कॉलेज में रहा हूँ या रांची कॉलेज में रहा हूँ या प्रतिकुलपति रहा हूँ या कुलपति रहा हूँ या chairman रहा, तो ये टीम मेरी ऐसी रही और इतनी सक्षम टीम रही कि हम हर चीज़ करने में सफल हो सके। तो ये पूरा क्रेडिट मेरी टीम को जाता है।
जी। जी।
छात्र भी हमारे टीम में था, जैसे आपको पहले मैंने बताया कि एनसीसी का, शिक्षकों का, कर्मचारियों का और अच्छे छात्रों का समूह अगर आपके पास हो तो ख़राब छात्र सर उठा ही नहीं सकते हैं।
जी। जी।
और एक जो माहौल रांची में कभी-कभी मैं पढ़ता भी हूँ और उस वक्त भी था कि इनका एडमिशन आपको लेना ही होगा, इनका एडमिशन आप ले लें, ऐसी परेशानी मेरे साथ कभी आई ही नहीं, ठीक है।
जी। जी।
वो जानते थे कि हम ऐसा कुछ कर नहीं सकते, हमको कोई परेशान नहीं कर सकता था बिकॉज ऑफ माय टीम.
जी। जी।
और जो लोगों को जगा दिया था, इसलिए प्राचार्य के तौर पे, प्रतिकुलपति के तौर पे, कुलपति के तौर पे या chairman Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के नाम पे कभी मैं परेशान नहीं हुआ।
जी। जी।
फिर आप बात करेंगे व्यक्तिगत,
जी।
तो छात्रों का, शिक्षकों का या कर्मचारियों का कुछ व्यक्तिगत समस्या भी होता है।
जी।
और जब प्राचार्य के रूप में आप प्राचार्य और पिता दोनों रहते हैं तो आपके पास तो कुछ अपनी व्यक्तिगत समस्याएं के लिए छात्र आएंगे। और एक चीज़ मेरे साथ शुरू से था कि मैं कभी फाइनेंस अपने घर में भी डील नहीं करता था। जब मैं नौकरी शुरू किया तो जो मुझे वेतन मिलते थे मैं अपनी माँ को ला के दे देता था। शादी के दस वर्षों के बाद तक मैं माँ को ही देता रहा। उसके बाद जब मैं किसान कॉलेज का प्रिंसिपल होकर पटना चला गया तो वेतन मिलता था तो मैं अपनी पत्नी को देता था। मेरे पास पैसे रहते नहीं थे। और कॉलेज अभी भी मेरे पास आप देखेंगे तो मेरे पास एक रुपया भी नहीं होगा, मैं पैसा रखता ही नहीं हूँ, मैंने पर्स रखता हूँ। लेकिन छात्र कभी कभी आते थे कि फॉर्म भरने का पैसा नहीं है। तो रांची कॉलेज में, ये तो रांची कॉलेज के हैं, ये लोग जानते हैं कि जो एग्ज़ाम में मुझे पैसे मिलते थे या संडे को जो एग्ज़ाम होता है उसमें ज़्यादा पैसा मिलता है, या कभी कभी किसी के एग्ज़ाम का पैसा बच भी जाता था, तो कंट्रोलर के पास वो पैसा मेरा रखा रहता था। कोई छात्र आया कि सर पैसा नहीं है, कोई लड़की आई कि मेरे पास सर पैसा नहीं है, फादर नहीं दे रहे हैं, चाहे कुछ नहीं, जो भी समस्या उसकी है, तो मैं उसको फॉर्म भरने का पैसा या फीस का पैसा दे देता था। कोई कर्मचारी अगर कभी आए कि मेरे पास पैसे नहीं है, हमको ऑपरेशन करवाना है, तो शिक्षकों से, कर्मचारियों से एक नियम था कि अगर कोई असाध्य बीमारी से ग्रसित है तो लोगों का वेतन कटेगा और इसको दिया जाएगा। उस तरह से मैं वो लड़ाई भी कर्मचारी जीत जाते थे। तो आप इस तरह से अगर पारिवारिक तौर पे चलाएंगे तो सब लोग आपके साथ रहेंगे। आपके परिवार में अगर कोई आपके पिता हो या आपके चाचा हो या आपका कोई बड़ा भाई हो तो उसको कोई अगर खराब नज़र से देखता है तो पूरी परिवार खड़ा हो जाता है।
बिल्कुल।
तो मेरे साथ पूरा कॉलेज खड़ा होता था।
जी।
और यही वजह है कि बंद मेरे यहाँ कभी नहीं होता था, स्ट्राइक कभी नहीं होता था।
जी। सर, शैक्षणिक सलाहकार के तौर पर आपने राज्य के तमाम विश्वविद्यालयों और उच्च शिक्षण संस्थानों की जो हालत थी उससे आप अवगत हैं, भली भांति अवगत हैं। आज भी Jharkhand में उच्च शिक्षा का माहौल जो है वो बहुत अच्छा नहीं समझा जाता है। तो इस बीमारी की या इस धारणा के पीछे क्या वजह हो सकती है?
देखिए, Jharkhand बनने के बाद सबसे अच्छी बात तो ये हुई कि जब हम लोग बिहार में थे तो सुबह से शाम तक और एक तारीख से तीस तारीख तक कुलपति हों, प्रतिकुलपति हों या प्राचार्य हों, वेतन कैसे देंगे इसी में लगे रहते थे। कभी वेतन साठ परसेंट आता था, कभी सत्तर परसेंट आता था, कभी चालीस परसेंट आता था। Jharkhand बनने के बाद एक तारीख को पूरा वेतन और हर चीज़ में बहुत सुविधा हो गई है। फंड की कोई दिक्कत है नहीं, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस यहाँ बिल्कुल नहीं है, आप एकदम फ्री हैंड से काम कर सकते हैं।
जी। जी।
छात्र भी जब आप कंपेयर करेंगे तो यहाँ के छात्र और जगह से बहुत अनुशासित हैं, समझाने से समझते हैं।
जी।
हमको तो कभी परेशानी नहीं हुई और अभी भी कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन commitment की कमी हर लेवल पे है।
हम्म।
छात्रों में भी commitment की कमी आ गई है, शिक्षकों में commitment की कमी है, सरकार में भी commitment की कमी है।
जी। जी।
मैडम जब गवर्नर थी, दो डिकेड के बाद, तीन डिकेड के बाद रोस्टर क्लियर हुआ। क्या लोग इंतजार कर रहे थे? जो यूजीसी के पद आते हैं उनका एडवर्टीजमेंट नहीं हुआ था, उसमें नियुक्तियां नहीं हो रही थी।
जी।
और आज भी नियुक्तियों पे जो रोक है, या सही ढंग रोक तो नहीं है,
जी। जी।
जो नियुक्तियां फास्ट नहीं हो रही हैं, तो commitment ही की कमी है ना।
जी। जी। तो पद
बहुत मुश्किल से पोस्ट एडवर्टाइज हुआ था, हम लोगों ने रात दिन एक किया, रोस्टर क्लियर हुआ, तब पोस्ट एडवर्टाइज हुआ।
जी। जी।
पोस्ट एडवर्टाइज होने के बाद अभी तक सब नियुक्तियां नहीं हो सकी।
जी।
अगर सभी नियुक्तियां हो जाएंगी तो क्लासेस नियमित रूप से।
सर, तीन यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं राज्य में जहां एक भी प्रोफेसर नहीं है, कि नहीं सर?
वही तो मैं बता रहा हूँ, commitment की कमी ऐसी है।
जी।
वाइस चांसलर्स मीटिंग मैडम करती थी और लोगों को बताती थी कि किस तरह से काम करना है, मोटिवेट करती थी लोगों को, क्या हो रहा है सब जानती थी, सेशन के बारे में जानती थी।
जी। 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 जी।
और एक बार मैडम ने यह भी किया था कि भाई हम ऑनलाइन रिजल्ट निकालेंगे यहीं से, तो गवर्नमेंट हाउस से ही सब रिजल्ट निकाले गए थे।
जी। जी। जी।
जितने रिजल्ट थे आप लाइए, ऑनलाइन सब रिजल्ट निकाला जाएगा।
जी।
टू चेक दिस ऑल्सो कि जो लोग बोल रहे हैं सही है कि नहीं, सेशन रेगुलर है कि नहीं, ये जानना भी था और ये काम करना भी था।
जी। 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 जी।
तो दिक्कत सिर्फ एक ये हो गई है कि जब पोस्ट चले गए तो Interview क्यों नहीं हो रहा है। तो वाइस चांसलर्स मीटिंग में हमने ये कही थी ये बात कि अगर हम लोग प्रॉपर वे में नियुक्ति एक बात हुई, प्रमोशन दूसरी बात हुई,
जी। जी। जी।
तो कोई विधि तो आपको ये बताना होगा ना। अगर कोई शिक्षक 10 जनवरी 2020 को क्वालिफाई कर रहा है प्रोफेसर के लिए और अगर उसको हम उस दिन प्रमोट नहीं कर रहे हैं तो दोष प्रोफेसर का तो नहीं है, दोष सिस्टम का है।
जी। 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 बिल्कुल। जी।
तो सिस्टम इसके लिए जरूर जवाबदेह है कि उसको हम समय पर प्रमोशन नहीं दे रहे हैं।
जी।
तो मैंने ये मीटिंग में कही थी कि डे विल कम कि हम लोगों को Vice Chancellor बनाने के लिए प्रोफेसर इंपोर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ कोई प्रोफेसर रहेंगे ही नहीं तो फिर कौन बनेगा।
हम्म। जी। जी। जी।
तो ये तो यहाँ के लोगों के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी ना अगर टाइमली हम लोग प्रमोशन नहीं दे रहे हैं तो।
जी। जी।
और इसके लिए हर लोग दोषी है।
जी।
जहाँ पे स्क्रीनिंग करके हम लोगों को कमीशन में भेजना है तो उसमें देरी करते हैं, वो देर नहीं होनी चाहिए, वहाँ पहुँच जाना चाहिए।
हम्म।
जाने के बाद कमीशन को तुरंत उस चीज़ को करना चाहिए, क्योंकि ये प्रायोरिटी समझना चाहिए।
हम्म। जी।
तो कोई आदमी जब संतुष्ट होगा तो बेटर परफॉर्म करेगा।
जी।
अगर आप संतुष्ट नहीं है तो आपका परफॉर्मेंस जरूर इफेक्ट करता है।
जी।
इसलिए संतुष्टि के साथ पूरा काम पूरा दाम, अगर पूरा हम सैलरी दे रहे हैं, पूरा काम ले रहे हैं, उनको समय पे हर चीज दे रहे हैं, तो आप नैतिकता के तौर पे उनको कह सकते हैं कि आप में यहाँ कमी है।
जी। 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 हम्म।
अदरवाइज दोनों तरफ से जस्टिफिकेशन की बात चलती रहेगी।
जी। जब आप छात्र रहे तो उसके भी कुछ अनुभव रहे होंगे, फिर आप शिक्षक बने, फिर यार इतना लंबा प्रशासन, तो आपके छात्र जीवन के बारे में थोड़ी जानने की जिज्ञासा है।
छात्र जो सामान्यतः जीते हैं, खेल कूद में भी रहते हैं,
जी। जी।
दोस्तबाजी भी करते हैं, गपशप भी करते हैं।
जी।
लेकिन मैंने आपको कहा कि मेरे यहाँ का एक अनुशासन था कि अगर 9 बजे तुम कॉलेज जाते हो या स्कूल जाते हो तो लाइट जलने के पहले शाम में घर आ जाना है।
जी। जी। जी।
वो नियम मेरा उस वक्त भी था और आज मेरे लिए भी है और मेरे बच्चों के लिए भी वो नियम था।
बच्चों के।
एक छोटी सी कहानी मैं अपने जीवन के बारे में आपको बताऊंगा कि मैं जब रांची कॉलेज में एडमिशन लिया 1966 में, मैट्रिक के बाद, तो उस वक्त डॉक्टर बी दास प्रिंसिपल थे।
जी। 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 जी।
होली का ज़माना था
जी।
और अब तो लोग ऐसा नहीं खेलते हैं, लेकिन 60-65 में होली के 15 दिन से पहले रंग खेलने लगते थे लोग।
जी। जी। जी।
हम लोग के कॉलेज में भी रंग शुरू हो गया था, हमने भी रंग खेला था, कॉलेज में भी रंग चलता था, लेकिन मैं कॉलेज में रंग नहीं खेला था। प्रिंसिपल जा रहे थे तो मेरे मन में आया कि प्रिंसिपल को देखा जाए।
जी।
गाड़ी से आते थे वो, मैं गेट पे खड़ा होकर उनको प्रणाम किया। उनकी गाड़ी रुकी और उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया, बोला रंग खेले हो तुम?
जी। जी।
बोला सर रंग खेला है लेकिन कॉलेज में नहीं खेला है।
जी।
बोले नहीं, ले गए अपने कमरे में और सचिनिवास बाबू प्रोफेसर इंचार्ज थे, उनको बुलाया, सचिनिवास बाबू इसका नाम पूछिए, एड्रेस पूछिए।
जी। जी।
तो मैं झूठ बोल सकता था, लेकिन मैंने सच बताया, अपना नाम और अपना एड्रेस।
जी।
पोस्ट कार्ड लिखा गया मेरे फादर को। पोस्ट कार्ड पहुंचा घर पे, उसमें लिखा हुआ कि रंग खेलता हुआ पकड़ा गया है, अब आइए। मेरे फादर ने सिर्फ एक ही चीज़ कहा कि अगर किसी के बारे में कोई अप्रिसिएशन आता है तो पेरेंट्स को अच्छा लगता है, लेकिन रंग खेलने वाली बात आई है तो इसके लिए मुझे जाना पड़ेगा।
जी।
मैं बड़ा अपमानित महसूस किया। मैंने उनको कन्विंस करने की कोशिश की कि मैंने खेला नहीं रंग, लेकिन वो कन्विंस हुए नहीं। अमूमन अपने बच्चों पर उनको बहुत फेथ था, लेकिन उस दिन विश्वास किए नहीं। कॉलेज गया, उनको बताया गया कॉम्प्लेन, गरज तो उनको था ही, बात चलता रहा। ये बात 66 67 की है।
जी।
99 जनवरी में मैं रांची कॉलेज का प्रिंसिपल हो गया।
जी।
मेरे फादर हमसे मिलने आए कॉलेज में।
जी।
मेरे फादर की आदत थी, वो पॉकेट में टॉफ़ी रखते थे, जितने लोग रहते उनको टॉफ़ी खिलाते थे।
जी।
तब को टॉफ़ी खिलाए और हमको आशीर्वाद दिए। तो मैं खड़ा हुआ, उनको पैर छूकर उनका प्रणाम किया। मैंने कहा कि as a principal Ranchi college में आपको कह रहा हूँ कि जो आपको कंप्लेन लेटर मिला था उस दिन मैंने रंग नहीं खेला था। तो बोले नहीं नहीं, मैं मेरे दिमाग में तीस साल से चल रहा था वो चीज़।
मतलब जी।
मैंने उनको कहा तो
और ईश्वर ने आपको ये मौका दिया कि उचित
हाँ मैं प्रूफ कर सकूं। और दीपेश उसमें रिपोर्टर थे हिंदुस्तान में, उन्होंने लिखा भी, हिंदुस्तान में वो छपा था और प्रभात खबर में भी, कि अपनी गलती को जस्टिफाई करने में, सिद्ध करने में कि मैं गलत नहीं था, मुझे तीस साल लगे।
जी। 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 <laughs>
फादर हमसे लिपट के बोले नहीं नहीं नहीं, I now I can believe कि तुम नहीं किए होगे।
जी। आजकल अंकों की होड़ मची हुई है। माता-पिता, छात्र तमाम को लगता है कि भाई ये लेवल है, ये अंक है या यहाँ हमको स्कोर करना है, इसके बगैर आ, उसको नकारा, निकम्मा या तमाम तरीके के देखने का पैमाना यही हो गया है कि किसी की योग्यता या अयोग्यता को मापने का पैमाना जो है वो अंक हो गए हैं। तो इस वजह से इसकी होड़ जो है वो इस कदर है कि कई बार जानलेवा हो जाती है। तो इस समस्या को कैसे दूर किया जा सकता है?
देखिए, हैप्पीनेस के लिए मार्क्स का कोई रोल नहीं है।
जी।
सफल होने के लिए मार्क्स का कोई मार्क्स का रोल है, लेकिन सिर्फ उसी का रोल नहीं है।
जी। जी।
और मार्क्स तो ऐसा है कि अभी जो स्कूल्स के जो एडमिशन्स होते हैं 98%, 99%, तो हम लोग तो पढ़े थे बचपन में कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के कॉपी में एग्जामिनर ने लिखा था examinee is better than examiner, लेकिन उनको भी 98% नहीं आया था।
जी। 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 जी।
तो आज के ज़माने में तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के एडमिशन कहीं नहीं होता।
लेकिन वो तो बहुत सफल रहे। पेरेंट्स जो उसके पीछे भाग रहे हैं, और जो आप अभी आपने जो सवाल पूछा कि इतना जो एनार्की हो रहा है, उसके पीछे यही है कि हम लोग सिर्फ मार्क्स के लिए, पैसे के लिए और पद के लिए दौड़ रहे हैं। कितने लोग ऐसे हैं पेरेंट्स जो अपने बच्चों को हैप्पीनेस के लिए दौड़ा रहे हैं। आपके पास समय नहीं है।
जी।
आप दो साल के बच्चे को मोबाइल पकड़ा देते हैं कि वो रोए नहीं, हमको काम करने दे, इसलिए वो मोबाइल से खेलते रहे, और फिर उसको आप उसे उम्मीद करते हैं कि वो हैप्पीनेस कहाँ से लाएगा।
जी।
फिर वो तो एडिक्ट हो रहा है। तो हम लोग के पास ये दिक्कत क्या है ना कि हम लोग अपनी कमी को छिपाने, कमी की बात हमेशा वही करता है जिसमें खुद कमी रहती है। सूरदास ने तो कभी कमी की बात नहीं की और सौंदर्य का वर्णन जो सूरदास ने किया तो किसी दृष्टि वाले ने नहीं किया।
जी। जी, अद्भुत है वो।
हाँ, इसलिए कमी की बात हम लोग अपनी कमी को छिपाने के लिए करते हैं। और अभी एक चीज मैं आपसे खाली कहना चाहूंगा कि अभी जितनी कमी आ रही है
जी,
वो शिक्षा के चलते आ रही है क्योंकि आज सत्तर अस्सी साल के आजादी के बाद भी हम
जी, जी
साक्षर हिंदुस्तान की बात करते हैं, जबकि अब शिक्षित हिंदुस्तान की बात होनी चाहिए और बदलाव हर जगह आने चाहिए।
जी। अच्छा, इतना लंबा काम करते हुए कोई कसक बाकी रह गई कि ये काम मेरे हिस्से था जो उसको मैं कर सकता था या करना चाहिए, कोई कसक तमाम उपलब्धियों के बावजूद?
देखिए, एक जीवन एक निरंतर प्रक्रिया है और कोई संतुष्ट व्यक्ति नहीं होता है।
जी। जी।
मनुष्य का ऐसा स्वभाव है, अगर संतुष्ट हो जाएगा तो वहां पे प्रगति रुक जाएगी।
जी। जी।
इसलिए हर आदमी की इच्छा तो कुछ ना कुछ रहती ही है, लेकिन वैसे मैं बहुत संतुष्ट हूँ जो भी भगवान ने मुझे दिया, अच्छे माता पिता, अच्छे ग्रैंड पेरेंट्स, अच्छे बच्चे, अच्छी पत्नी, अच्छे माहौल, अच्छे लोग, अच्छे सहकर्मी, अच्छे छात्र, और इस चीज से भी मैं संतुष्ट हूँ कि मेरे छात्रों ने अपने जीवन में अच्छा किया और मेरे दोस्त जो लोग पढ़ते थे वो लोग भी काफी अच्छा किए और स्पोर्ट्स के क्षेत्र में, क्योंकि वहां तो आपको सेलेक्ट करना होता है ना, वहां भी हमारे छात्र बहुत अच्छा किए।
जी। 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 जी।
जैसे हम हमेशा ये दो तीन जिक्र जरूर करता हूँ और मैं उन्हीं से परिचय भी अपना देता हूँ कि मैं रांची कॉलेज में, जब ranchi university में मैं था तो फर्स्ट ओलंपिक में जो स्टूडेंट गई रीना कुमारी वो मेरे ज़माने में गई आर्चरी में।
जी। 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 जी जी।
और first boxing world boxing champion हुई थी, वो भी मेरे ही ज़माने में, अरुणा मिश्रा हुई।
जी।
और कॉमनवेल्थ आर्चरी में जो ऑल रिकॉर्ड्स ब्रेक की थी झानू हांसदा, वो भी मेरे स्टूडेंट थी।
जी। जी।
तो उस मामले में तो मैं बड़ा फॉर्चुनेट रहा कि मेरे स्टूडेंट सब बहुत अच्छा किए, मेरे कलीग्स अच्छे किए और मेरे साथ पढ़ने वाले लोग भी बहुत अच्छा किए।
जी। जी।
जब लोग मेरे साथ पढ़ते थे तो सुप्रीम कोर्ट के कोई जज हुए, कोई आईएएस हुए, मिनिस्टर हुए, हर तरह के लोग मेरे साथ पढ़ने वाले लोग हुए।
जी। जी। जी।
इसलिए उस तरह से संतुष्टि है। बच्चे लोग भी ठीक किए और परिवार के सब लोग, क्योंकि आपका सक्सेस टोटलिटी में देखा जाता है कि आप स्वयं अच्छा करें, आपके माता पिता अच्छा करें, आपके पत्नी अच्छा करें, आपके बच्चे अच्छा करें, आपके साथ जो लोग काम करते हैं, टीम में जितने लोग हैं सब लोग अच्छा करें। तो that way I have got a very successful team in my life.
और एक आखिरी सवाल, जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि आप तिहत्तर साल के युवा, तो इस उम्र में इतने एक्टिव, इतने आ, इतनी जिजीविषा जो है, वो इसका रहस्य क्या है?
ये देखिए, 73 में मैं लेक्चर हुआ था।
जी।
73 में मतलब जॉब में मैं आया।
जी।
उस वक्त से और अभी में
तिहत्तर में हुए थे, आज तिहत्तर साल आपकी उम्र है।
हाँ, चौहत्तर चल रहा है।
चौहत्तर साल।
तो उस वक्त में और अभी में मैं अपने इच्छा में और अपने एक्टिविटीज में कोई अंतर नहीं पाता हूँ।
जी। जी। जी।
तो आप पूछेंगे कि क्या कारण है?
जी।
तो एक तो है कि मैं यहाँ की बात मैं कोई चीज़ कैरी नहीं करता हूँ।
जी।
जैसे कोई अच्छा चीज़ या खराब चीज़ हो गया, अच्छा चीज़ को मैं आत्मसात करता हूँ, खराब चीज़ को मैं मैंने कभी याद नहीं करता हूँ।
जी। जी। जी।
रिवेंज वाली भावना मेरे में कभी रही नहीं कि कोई ऐसा है।
जी। जी।
और सुबह शाम हम लोग का रूटीन जैसा आपको मैंने बताया अनुशासन, सुबह में पूरी फैमिली हम लोग, अभी मेरी माँ है, she is ninety years old, तो हम लोग साथ चाय पीते हैं सुबह और शाम का भी, और दोपहर का खाना नाश्ता तो अलग अलग होता है टाइम के हिसाब से, पूजा पाठ के हिसाब से, लेकिन लंच और डिनर हम लोग साथ ही करते हैं।
जी। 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 जी।
और हर आदमी एक दूसरे का शॉक अब्जॉर्बर है।
जी।
चाहे मेरी माँ हो, मेरे पिताजी तो अब है नहीं, मेरी पत्नी हो या मेरे बच्चे हों या मेरा भाई हो, हम लोग सब आदमी एक दूसरे से अपना हर चीज़ शेयर करते हैं।
जी। जी। जी।
और मेरी आदत तो ऐसी है कि आप लोग भी मिलते हैं तो आपसे मैं अपनी चीज़ शेयर कर लेता हूँ, तो इसलिए कोई चीज़ हैंगओवर रहता ही नहीं।
जी। जी।
आदमी अगर परेशान रहता है तो आपको कोई दुनिया में परेशान करने की ताकत नहीं रखता है, आप खुद अपने से परेशान होते हैं। और अभी जो यूथ परेशान हो रहा है वो अपने से परेशान हो रहा है। आप जितने Jharkhand के परीक्षा देखें, किसी न किसी तरह से खास फिक्स चेहरा है जो हर बार लोगों पे आरोप लगाते हैं। कोई आदमी अगर अच्छा काम कर रहा है, आप अगर अच्छा पत्रकारिता कर रहे हैं, कोई कुलपति अगर अच्छा काम कर रहा है, कोई प्राचार्य अच्छा काम कर रहा है, कोई मंत्री अच्छा काम कर रहा है, कोई अधिकारी अच्छा काम कर रहा है, आप उस पर बेवजह आरोप लगा देते हैं। वो काम करने की जगह पर उन आरोपों पे चला जाता है। तो जो अभी आपके यहाँ कानून चल रहे हैं, जो नियम चल रहे हैं, उन्होंने बहुत जगह बदलाव किया, लेकिन सरकार को सबसे जरूरी है कानूनों को बदलना। ये अंग्रेज के ज़माने का जो कानून है वो उनके हिसाब से बना हुआ था। अभी आप किसी पे आरोप लगा देते हैं, आप गवाही दे देते हैं और एक एफिडेविट आप दे देते हैं, अब तो नियम यूनिवर्सिटी में यह करना चाहिए, वहीं से शुरू होना चाहिए। हर चीज का रास्ता तो यूनिवर्सिटी से ही होकर जाता है कि भाई लड़कों को एक एफिडेविट देना होगा, जो गवाही देते हैं या आरोप लगाते हैं, तो आप एक शपथ पत्र दें कि हम narco polygraphic brain mapping test के लिए तैयार हैं, और तब आपकी ये चीज सुनी जाएगी।
बिल्कुल।
आप देखिए ये आरोप कितने कम जाएंगे। आपके यहाँ जो पांच करोड़ मुकदमा है कोर्ट में पेंडिंग, वो कम जाएंगे, क्योंकि हम तो जान ही रहे हैं कि आप झूठ बोल के किसी पे आरोप लगा रहे हैं, या जो अगला जो गलत कर रहा है वो झूठ बोल रहा है कि मैं गलत नहीं कर रहा हूं। लेकिन जिस दिन ये प्रथा आएगी, ये लागू हो जाएगा। लेकिन ये कब होगा? जब लोग शिक्षित होंगे तब लोग बात करेंगे आपस में, सरकार को सुझाव देंगे। तो इस तरह से एक इंटरेक्शन हमेशा होता रहना चाहिए। हम बात करेंगे, दूसरे को सुनेंगे, तब ऐसा होगा। और आप प्राचार्य हों, कुलपति हों, मंत्री हों, मुख्यमंत्री हों, आप जब लोगों को सुनेंगे तभी आप चीजों को जान सकेंगे। तो कनेक्ट होना, प्राचार्य को हमेशा छात्रों से बात करते रहना चाहिए, शिक्षकों से बात करते रहना चाहिए, कर्मचारियों से बात करते रहना चाहिए, कुलपति को भी यही करना होगा, प्रतिकुलपति को भी यही करना होगा।
जी।
तब आप समस्या को जान पाएंगे और तब उनका आप निदान कर पाएंगे।
संवाद का सिलसिला।
और यही वजह है कि महामहिम जो अभी जो राष्ट्रपति हैं, यहाँ जब थी तो छात्रों से वो इंटरेक्ट करती थी टॉपर से, तो उनको पता चलता था कि क्या कमी है और कहाँ कोई अच्छाई है, और उसका वो निदान कर सकें।
जी। जी।
Jharkhand की पहचान यहाँ के ट्राइबल एंड रीजनल लैंग्वेज से है। ट्राइबल एंड रीजनल लैंग्वेज में हम लोग सिर्फ एक प्रोफेसर और बाकी प्रोफेसर लेक्चरर का पोस्ट दिया हुआ था, रीडर का। मैडम ने क्या किया, ट्राइबल एंड रीजनल लैंग्वेज में जितने रीजनल लैंग्वेजेस हैं, जितने ट्राइबल लैंग्वेजेस हैं, सबके लिए अलग अलग प्रोफेसर, रीडर और प्रोफेसर लेक्चरर के पोस्ट दिए, ताकि उसके स्क्रिप्ट पे काम हो सके।
जी।
Jharkhand बने हुए तेईस साल हो गए। ये सवाल लोगों को शिक्षाविदों से और सरकार से दोनों से पूछना चाहिए कि हमने ट्राइबल स्क्रिप्ट के लिए क्या काम किया, ट्राइबल कल्चर के लिए हमने क्या काम किया, ट्राइबल आर्ट के लिए हमने क्या काम किया। ये Jharkhand बना इन चीजों को बचाने के लिए।
जी।
और आपको जान के अफसोस होगा कि महामहिम मैडम जब थी draupadi murmu जी, माननीय draupadi murmu, उनके जमाने में स्क्रिप्ट पे जो काम हुआ, आठ किताबें जो निकली हो की चाईबासा से, उसके अलावा रिसर्च बहुत हुए हैं, काम बहुत हुए हैं, लेकिन ये तो उसी तरह की बात है ना कि लोग अंग्रेजी का एग्जाम हिंदी मीडियम से दे सकते हैं कोई?
जी। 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 बिल्कुल नहीं।
तो हम हो भाषा पढ़ रहे हैं, हम संथाली में तो कुछ लोग जानते भी हैं, लेकिन हो में अगर आप पढ़ रहे हैं, जिसका स्क्रिप्ट है उसमें उसके स्क्रिप्ट में क्यों नहीं बात करेंगे, उस स्क्रिप्ट में क्यों नहीं लिखेंगे?
जी। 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 सर आप आए और आपने अनुभव शेयर किया, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।